नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube के एजुकेशनल चैनल Art-gyan-kala में। दोस्तों, मैं इस वीडियो में बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को चुन चुन के क्वेश्चन को बनाया हूँ और लाया हूँ, जो कि आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। और दोस्तों, ये मेरा वीडियो जो भी सुझाव देना है कमेंट्स बॉक्स में जरूर सुझाव दें और अच्छा लगे तो लाइक करके शेयर जरूर किया करें। और आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर एक, भारत में विशालतम हड़प्पा कालीन बस्ती कौन है? तो यहाँ पे भारत में विशालतम हड़प्पा कालीन बस्ती की बात किया जा रहा है, तो वो भारत की बात किया जा रहा है पहली बात, और दूसरी की बात बस्ती, बस्ती की बात किया जा रहा है तो वो धौलावीरा, धौलावीरा सही होगा, ऑप्शन एक का दो सही होगा, बी सही होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अशोक के किस अभिलेख पर मयूर की आकृति है? तो अशोक के किस अभिलेख पर मयूर की आकृति है? तो इलाहाबाद में जो अशोक की अभिलेख है वो उस पर मयूर की आकृति है, यानी क्वेश्चन दो का डी सही है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिगिरिया में कुल कितनी गुफाएँ हैं? तो सिगिरिया में कुल छह गुफाएँ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खजुराहो मंदिर की शैली कैसी है? खजुराहो मंदिर की शैली कैसी है, शैली के बारे में पूछ रहा है, तो नागर शैली, खजुराहो की मंदिर जो बनी है वो नागर शैली में बनी है। पांचवा क्वेश्चन देखते हैं, चाइल्ड्स आर्ट के लेखक कौन है? चाइल्ड्स आर्ट के लेखक हैं डब्लू बोयला। डब्लू बोयला जो हैं वो चाइल्ड्स आर्ट के लेखक हैं। क्वेश्चन छठवां है, राजपूत शैली वास्तव में किन भीत चित्रों की वंशज है, ये पूछता है। तो वो अजंता की वंशज है। राजपूत शैली को की जो भीत चित्र, चित्रों की वंशज बताया गया है, इसमें पूछा गया है कि राजपूत शैली वास्तव में किन भीत चित्रों की वंशज है, तो अजंता के भीत चित्रों की वंशज राजपूत शैली है। नेक्स्ट क्वेश्चन सतवां क्वेश्चन है, दो सहेलियाँ नामक प्रसिद्ध चित्र किससे संबंधित है? दो सहेलियाँ नामक चित्र किससे संबंधित है? तो वो जोधपुर शैली से संबंधित है, जोधपुर से संबंधित है दो सहेलियाँ नामक प्रसिद्ध चित्र। नेक्स्ट क्वेश्चन, रज्मनामा किस शैली में चित्रित किया गया है? रज्मनामा किस शैली में चित्रित किया गया है ये पूछता है, तो मुगल शैली में रज्मनामा चित्रित किया गया है अकबर के काल में रज्मनामा। ठीक है, तो मुगल बादशाह अकबर के शासन काल में हिंदुओं के प्रसिद्ध महाकाव्य महाभारत का फारसी भाषा में अनुवाद अकबर ने करवाया था। बदायूनी और, अ, नकीब खां और अब्दुल कादिर ने, अ, ये रज्मनामा नाम से इसका अनुवाद किया था। दसवंत और बसावन ये जो चित्रकार थे, इन्होंने पंद्रह ईस्वी में इसका चित्र बनाया था, रज्मनामा का चित्र बनाया था और मुख्य प्रति अकबर ने अपने लिए बनवाई थी, जो कि जयपुर के संग्रहालय में इस समय सुरक्षित है। ठीक है, ये रज्मनामा की डिटेल थी। जो भी क्वेश्चन और रज्मनामा से बनता है आप कमेंट्स बॉक्स में दे सकते हैं। ठीक है, आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आठवां, नौवां क्वेश्चन है, टाकरी लिपि का लेख किस शैली से संबंधित है? ठीक है, इसमें सिख शैली, गढ़वाल शैली, गुजरात शैली और जम्बू शैली, तीन शैली दिया है। तो टाकरी लिपि जो है वो जम्बू शैली से संबंधित है, क्योंकि हिमाचल की पुरानी लिपि है ये। ध्वनियों की लिखने के लिए जिन चिन्हों का प्रयोग किया जाता है उसे लिपि कहते हैं, ठीक है। और जो भाषा होती है वो अलग होती है, लिपि के अंतर्गत आने वाली अलग-अलग कई भाषा होती है और वो भाषा भी जो होता है वो चिन्ह ही है, तो उसे अलग-अलग नाम दिया गया है। लेकिन लिपि के अंत, एक लिपि के अंतर्गत कई भाषाएँ होती हैं। तो टाकरी लिपि क्या इसमें पूछा है, तो वो जम्बू शैली से संबंधित है, ठीक है। और अगर टाकरी लिपि के बारे में आप ज्यादा जानते हैं या जो भी जानते हैं वो कमेंट्स बॉक्स में मुझे बताएँ, क्योंकि मुझे भी टाकरी लिपि के बारे में उतना नॉलेज नहीं है। तो प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है कि टाकरी लिपि के बारे में अगर जानते हैं तो कमेंट्स बॉक्स में जरूर लिखें, ठीक है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भाव कला को क्या देता है? ठीक है, लय, परिवर्तन, आनंद, अभिव्यक्ति। तो जो भाव है वो कला को अभिव्यक्ति देता है, ठीक है, क्योंकि कलाकार जब कलाकृति करता है तो वो अपनी अभिव्यक्ति से वो फीलिंग, वो भाव डालता है अपनी कला में, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घनवाद का उदय कहाँ से हुआ था? तो घनवाद का जो उदय किसने कहा किया था ये ये देखते हैं। तो पेरिस में घनवाद का उदय हुआ था, अर्थात 11 का ए ऑप्शन सही है, पेरिस में घनवाद का उदय हुआ था। और 1907 ईस्वी में घनवाद का प्रारंभ हुआ था पिकासो द्वारा। इसके जो प्रवर्तक हैं वो पिकासो ने 1907 में घनवाद का उदय किया था, प्रारंभ किया था, ठीक है। मॉडर्न आर्ट पिकासो, मतलब पिकासो के समय मॉडर्न आर्ट शुरू हुआ, हो गया था, घनवाद से मॉडर्न आर्ट का शुरू हो गया था। और पहली जो चित्र थी अविन्यो की स्त्रियाँ, ये पिकासो द्वारा बनाई गई हैं। घनवाद की पहली ये चित्र थी अविन्यो की स्त्रियाँ, ठीक है। और लुई वाक्सेल ने घनवाद का नाम दिया था। घनवाद का जो नाम दिया था वो लुई वाक्स, वाक्सेल ने दिया था, वाक्सेल ने दिया था। तो क्योंकि इनकी जो कलाकृतियां थी वो बहुत ही घनवाद से संबंधित थी, घन घन से संबंधित थी, तो इसलिए घनवाद का नाम दिया था लुई वाक्सेल ने। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अननोन ग्रुप की स्थापना कब हुई थी, ये पूछता है। अननोन ग्रुप की स्थापना 1961 ईस्वी में अननोन ग्रुप की स्थापना हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पिंडाल गुफा की लंबाई क्या है? पिंडाल गुफा की लंबाई पूछता है तो 400 गज लंबी ये पिंडाल की गुफा है। ठीक है, और नेक्स्ट क्वेश्चन पूछता है कि विश्व के प्रथम फ्रेस्को चित्र कहाँ पाए गए? पाए गए तो मिस्र की कला, यूनान की कला, क्रीट की कला और माइसीरिया की कला। नाइजीरिया दूसरा है, माइसीरिया दूसरा है, ठीक है, माइसीनिया। तो विश्व के प्रथम फ्रेस्को चित्रों की जो फ्रेस्को चित्र पाए गए हैं वो क्रीट की कला में पाए गए हैं, विश्व की प्रथम फ्रेस्को चित्र। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्रम की विजय किसकी कृति है, ये पूछता है। श्रम का विजय किसकी कृति है? तो श्रम का विजय जो है वो डीपी राय चौधरी की कृति है, श्रम का विजय। दोस्तों मैं कई बार दोहराता हूँ कि ये ऐसे ये ऐसे श्रम का विजय डीपी राय चौधरी, श्रम का विजय, इसलिए दोहराता हूँ कि जिससे आपको कोई कंफ्यूजन ना हो और आपको तैयार हो जाए। ठीक है, और आप भी वीडियो देखने के बाद अपने मन से तैयारी किया करें कि मैंने आज क्या पढ़ा, इस वीडियो में क्या पढ़ा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ढूंढार शैली के नाम से कौन सी चित्रकला जानी जाती है? तो ढूंढार की शैली के नाम से ये जयपुर की शैली जानी जाती है। यह जयपुर की जो ढूंढार शैली है यह जयपुर की प्रमुख शैली है और ढूंढार शैली में हरे रंग की प्रधानता दिखाई गई है। इस शैली में मछली के समान नेत्र व जो कमर तक फैली हुई बाल इसमें दिखाया गया है। और ढूंढार शैली के जो चित्रकार हैं वो साहिब राम, शालिग राम, लक्ष्मण राम, ये तीन प्रमुख चित्रकार हैं ढूंढार शैली के। ठीक है, और ये जो इस शैली में मुख्यतः पीपल का वृक्ष दर्शाया गया है, ढूंढार शैली की बात किया जा रहा है। और प्रमुख जो चित्र हैं वो महाराजा ईश्वरी सिंह का आदम कद, महाराजा ईश्वरी सिंह का आदम कद, इसे किसने बनाया है? श्री वेदुपाल बन्नू ने महाराजा ईश्वरी सिंह का आदम कद ये चित्र श्री वेदुपाल बन्नू ने बनाया है, जो कि ढूंढार शैली में बना है। ठीक है, ये ढूंढार शैली से आपके लिए। तो सत्रहवां क्वेश्चन देखते हैं, कृष्ण खन्ना मुख्यतः थे, ये क्या थे? आकारवादी थे, भविष्यवादी थे, प्रभाववादी थे, सर्वोच्चवादी थे। तो कृष्ण खन्ना जो थे आकारवादी थे, क्योंकि यह भारतीय आर्टिस्ट, ये जो थे वो भारत के आर्टिस्ट थे। 1925 में फैसलाबाद पाकिस्तान में इनका जन्म हुआ था और ये तिरानवे वर्ष तक जीवित रहे, अर्थात इनकी जो उम्र थी लास्ट में वो तिरानवे वर्ष के बाद ये मर गए थे, इनकी डेथ हो गई थी। और इंग्लैंड के इंपीरियल सर्विस कॉलेज में ये कला के अध्यापक भी रहे और इन्हें 1990 में पद्मश्री अवार्ड मिला था। पद्मश्री भारत सरकार द्वारा पद्मश्री से सम्मानित किया गया था 1990 में और उन्नीस दो हज़ार ग्यारह में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था भारत सरकार द्वारा इनको, ठीक है, कृष्ण खन्ना को। अठारहवां क्वेश्चन देखते हैं, के के हेब्बर का, के के हेब्बर का जन्म 1912 में हुआ था, तो वो कहाँ हुआ था? तो वो कर्नाटक में के के हेब्बर का जन्म हुआ था, ठीक है। ये भारतीय विषय कलाकार थे और 15 जून 1911 में इनका जन्म हुआ था और भारत में, और इनकी जो मृत्यु हुई उन्नीस सौ छियानवे ईस्वी में मुंबई में इनकी मृत्यु हुई थी। और के के हेब्बर का जो प्रमुख चित्र है ये इंपॉर्टेंट है, ये पूछ लेता है, तो डांसिंग लेडी, ठीक है, dancing girl, dancing lady, dancing lady और फिश हॉल, बुद्धा, ये इनकी प्रमुख कलाकृति थी। और इन्होंने जो शिक्षा लिया था वो J J school of art Mumbai से शिक्षा लिया था के के हेब्बर ने, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मेघदूत किस, किसने चित्रित किया था? तो इसमें असित कुमार हलदर, हेब्बर, बेंद्रे, सूजा, ये चार ऑप्शन है। तो मेघदूत जो चित्रित किया था वो असित कुमार हलदार ने चित्रित किया था। और हसित को, असित कुमार हलदर का जो जन्म हुआ 10 सितंबर 1890 में हुआ था और इनकी मृत्यु जो हुई थी उन्नीस सौ चौसठ ईस्वी में लखनऊ में इनकी मृत्यु हो गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पद्म विभूषण से यामिनी को कब सम्मानित किया गया? यामिनी राय की बात किया जा रहा है, पद्म विभूषण से कब सम्मानित किया गया? तो 1955 में यामिनी राय को पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया भारत सरकार द्वारा, ठीक है। तो पद्म विभूषण के बारे में देख लेते हैं। तो सबसे बड़ा जो पुरस्कार होता है भारत का वो भारत रत्न होता है, उसके बाद पद्म विभूषण होता है और उसके बाद तीसरे नंबर पे पद्म भूषण होता है। तो पद्म विभूषण जो है, पद्म विभूषण यह भारत का दूसरा उच्च नागरिक सम्मान है जो देश के असैनिक क्षेत्रों में बहुमूल्य योगदान के लिए दिया जाता है, जो भारत के राष्ट्रपति द्वारा दिया जाता है। और इसकी जो पद्म विभूषण की जो स्थापना हुई वो 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में इसकी स्थापना हुई, ठीक है। और सन 2008 अठारह में पद्म विभूषण जो मिला, अभी लेटेस्ट में ये करंट में भी पूछ सकता है, तो सन 2018 में जो पद्म विभूषण मिला वो तीन लोगों को दिया गया। उसमें इलैया राजा, जो कि कला के क्षेत्र में दक्षिण भारत के जाने माने संगीतकार हैं और 2010 में इनको पद्म भूषण से भी सम्मानित किया गया था। और दूसरे जो पद्म विभूषण मिला है सन 2018 का, वो गुलाम मुस्तफ़ा खान है, जो कि कला के क्षेत्र में इनको साहित्य शास्त्रीय संगीतकार, हिंदी, हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीतकार हैं। उन्नीस सौ इक्यानवे में इनको पद्मश्री और 2006 में इनको पद्म भूषण मिला था। और तीसरे नंबर पे जो है वो पी परमेश्वरन, ठीक है, पी परमेश्वरन है, जिनको साहित्य और शिक्षा के क्षेत्र में सन 2018 का पद्म विभूषण सम्मान से सम्मानित किया गया। तो इसके बाद और करंट में ये क्वेश्चन पूछ सकता है कि हाल ही में युवा नाट्य समारोह के छठे संस्करण का उद्घाटन कहाँ हुआ है। ठीक है, ये करंट का क्वेश्चन है। तो ये पूछ सकता है कि हाल में, हाल ही में युवा नाट्य समारोह के छठे संस्करण का उद्घाटन कहाँ हुआ है, तो वो नई दिल्ली में उद्घाटन हुआ है। युवा नाट्य समारोह के छठे संस्करण का उद्घाटन नई दिल्ली में हुआ है। और नेक्स्ट क्वेश्चन करंट का ये भी पूछ सकता है कि हाल ही में भारत के पहले संगीत संग्रहालय की स्थापना कहाँ हुई है, तो वो तमिलनाडु में संगीत संग्रहालय का स्थापना हुई है हाल में, हाल ही में। ठीक है, और नेक्स्ट क्वेश्चन ये भी पूछ सकता है कि हाल ही में कला उत्सव राष्ट्रीय प्रतियोगिता का उद्घाटन कहाँ किया गया है। कला उत्सव राष्ट्रीय प्रतियोगिता का उद्घाटन जो किया गया वो नई दिल्ली में किया गया है हाल ही में। तो दोस्तों ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक करके।